राजस्थान रोडवेस के कर्मचारीओं ने सैलरी देर से आने के चलते नाराज होकर सरकार के सामने मांग रखदी और 11 औगस को प्रदर्शन का एलान कर दिया तेलंगाना सरकार दौरा रोडवेस को सरकारी विभाग बनाए जाने के चलते ये मांग उठने लगी है हर्याना में रोडवेस विभाग के कर्मचारियों को सरकारी विभाग की मानिता मिली है लेकिन यही मांग पिछले दो सालों से राजस्थान में लंबे थे रोडवेस कर्मचारी सैलरी और पेंशन को लेकर लगातार संघर्ष कर रही है और इन सब के पीशे की एक बज़े सरकार द्वारा विभाग को सरकारी ना बनाया जाना है अगर इस विभाग का काम भी अन्य सरकारी दफ्तरों की तरह हो जाएगा तो वेदन और भत्तों के लिए कर्मचारियों को जूर्या नहीं पड़ेगा इस मामले में सीयम गहलोत को पत्र भी लिखा गया है लेकिन सरकार द्वारा इस पर कोई फैसला नहीं लिया गया इसी के चलते रोडवेस कर्मचारियों के अलग-अलग संगठन फिर से सक्री हो गए हैं और 11 ओगस्त को बड़े प्रदर्शन की तैयारी कर रहे हैं उन्होंने सरकार को चेताबनी देते हुए जल्ती जल्द मागों पर विचार करने की बात कही है